हेलो गाइस, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सभी लोग। 2024 की शुरुआत हो चुकी है और जैसा कि हमने आप सभी से प्रॉमिस किया था कि 2024 में आप लोगों के लिए ऐसे सरप्राइजेज लाइक लेकर के आएंगे जो डेफिनेटली आपकी preparation में बहुत एडवांटेज करने वाले हैं। और आज मेरे साथ यहाँ पे PJ Sir हैं और वो अनाउंसमेंट क्या है वो आज हम आपके साथ यहाँ पे करने वाले हैं। तो सर, ऐसे क्या सरप्राइजेज हैं और ऐसे क्या सीरीज लेकर के आ रहे हैं कि जो अपने आप में यूनिक है और उसके क्या फीचर्स रहेंगे सर?
बिल्कुल, तो सर हम लोगों ने रैंक बूस्टर सीरीज है उसको कंक्लूड किया है, अभी मेरा भी लास्ट लेक्चर बचा हुआ है, पूरा कंप्लीट हो चुका है और उसके अंदर हम लोगों ने थियोरी प्लस पीवाईक्यू रिवीजन करवाया। अब बच्चे उस स्टेज पर आ गए हैं जहां पे उनको लास्ट एक, एक तरीके से हम कह सकते हैं कि लास्ट प्रॉब्लम सेशन चाहिए जिसमें हम उनको मोस्ट प्रेडिक्टेड क्वेश्चंस दे सके। तो जैसा कि हम प्रमोट भी कर रहे हैं बहुत टाइम से, मैंने भी किया, आप भी बता रहे हैं, तो फाइनली सर मेरे हिसाब से उस राज पे से पर्दा उठा दिया जाए और डेट्स बता दी जाए कि किस दिन क्या होगा सर।
बिल्कुल, देखिए फाइनली जो डेट्स फ्रीज की गई हैं वो है फिजिक्स का पहला सेशन स्टार्ट करेंगे 7 जनवरी को, संडे को, और जिसमें मैं 11th class के entire topics unit and dimension से लेकर के पूरी mechanics, thermal physics, waves, fluid सारे टॉपिक्स को कवर किया जाएगा। और उसमें we will discuss a 175 most predictable question for 2024। और मैं आपको बता दूं कि इस सीरीज में जो भी क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे वो पीवाईक्यू नहीं होंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल मुझे डब्ल्यूपी में क्वेश्चंस कराने हैं और मैंने डिसाइड किया कि इसमें मुझे 15 क्वेश्चंस कराने हैं, तो मैं आपको बता दूं कि वो 15 क्वेश्चन इस तरीके से डिसाइड किए गए हैं कि हर अगला क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन से डिफरेंट होगा, सेम कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चंस रिपीट नहीं होंगे, जिससे सिर्फ 15 क्वेश्चन करके आपका पूरा एक चैप्टर रिवाइज हो सके। तो देखिए
सारे नए क्वेश्चन होंगे दोस्तों, ये सारे नए क्वेश्चन और इस तरह से डिजाइंड है, जो हमारी लर्निंग है, हमारा एक्सपीरियंस है, उसी के बेसिस पर हम लोगों ने इन क्वेश्चन पेपर्स को डिजाइन किया है और इन्हीं में से पेपर्स आपके आएंगे। कॉम्प्रिहेंसिबिलिटी है, प्रेडिक्टेबिलिटी है।
और केमिस्ट्री का जो सेशन है वो नाइन्थ ऑफ जनवरी को आप देख पा रहे हैं कि एक एक दिन का बीच में गैप दिया गया है, जिससे कि आपने जो भी सेशंस अटेंड किए हैं उनको प्रॉपर तरीके से एक बार रिवाइज भी कर पाए। वो भी 175 क्वेश्चंस का रहेगा फ्रॉम 11th class, जिसमें OC, IOC as well as PC cover करेंगे NK sir and GKG sir. और द लास्ट वन जो सेशन है 11th class से वो 11th जनवरी को ही होने जा रहा है। देखिए मैथ्स में भी यहाँ पे पूरा कैलकुलेशन <laughs> लगाया गया है, ठीक है। और ये सेशन होगा आपका थर्सडे को, ठीक। और इसमें लेकिन डिस्कस करेंगे 125 क्वेश्चन। सर ये मुझे समझ नहीं आ रहा कि फिजिक्स और केमिस्ट्री में 175, मैथ्स में ये 50 क्वेश्चन कम क्यों?
सर एक्चुअली क्या मैथमेटिक्स के अंदर कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा होती है और हम लोगों ने कैलकुलेट किया कि ये सेशन दोस्तों 10 से 12 घंटे के बीच में हो सकते हैं और पूरा दिन आपका इसके अंदर जाएगा, तो 12 घंटे ज़्यादा एक्सटेंड कर नहीं सकते सर। तो अगर 175 क्वेश्चन लेते हैं हम तो 24 घंटे लग जाते हैं हमें <laughs> तो सर ये हो नहीं पाता। तो इस वजह से मेरे हिसाब से 125 क्वेश्चन और 125 क्वेश्चन सर एक्चुअली एक ऐसा अमाउंट है जो बच्चे मैथमेटिक्स में झेल सकते हैं।
हाँ, ये भी बात।
जी सर,
और वैसे भी मेंस का सर जिस लेवल का पेपर आता है मैथ्स का, मुझे लगता है कि इसका मेंस नाम रखा क्यों, एडवांस क्यों नहीं कर देते हैं, ठीक है।
एग्जैक्टली, मेंस और एडवांस में कोई फर्क नहीं है मैथमेटिक्स में।
तो 125 क्वेश्चन आपके लिए पीजे और ओम सर लेकर के आएंगे इलेवेंथ ऑफ जनवरी को। ये सारी डेट्स को आप फ्रीज कर लीजिए। अगर आपके ऑलरेडी पहले से कुछ प्लान्स हैं तो भाई उन्हें डिले करिए, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि अगर आपने ये session सिंसियरली लाइव अटेंड किए, ठीक है, तो इतना तो तय है कि इस समय आप जो भी स्कोर कर रहे हैं डेफिनेटली उसमें आपको 20 टू 25% का गेन देखने को मिलेगा। और JEE Mains के पेपर में, जो कि आपका लास्ट वीक ऑफ जनवरी में होने वाला है, आपको इन session से मिलते जुलते कई सारे क्वेश्चंस देखने को मिलने वाले हैं। सर और कोई गाइडेंस?
बिल्कुल सर, अब एक गाइडेंस सर बच्चों के लिए ये है, आपका जो एक्साइटमेंट है ना, हम एक ही तरीके से मानेंगे। डिस्क्रिप्शन में हमारे इन सभी सेशंस के वीडियो लिंक्स हैं, आप सभी पर जाएं और उनको अग्रिम लाइक करें। अग्रिम लाइक मतलब पहले से लाइक करें। जब ये वीडियो स्टार्ट हो RY Sir का, उस वीडियो पे 200 प्लस लाइक्स होने चाहिए, तभी मैं मानूंगा कि आप लोग इन सब चीज़ों के लिए एक्साइटेड हैं और रेसिप्रोकेट कर रहे हैं जो हम लोग एफर्ट मार रहे हैं आप सभी लोगों के लिए।
बिल्कुल। और एट द एंड, जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले बताया कि भाई आप खुद सोचो 175 कितना बड़ा अमाउंट है, आप सोच भी नहीं सकते कि आप सिंगल सिटिंग में खुद से करोगे, है ना, है ना।
तो हमारे साथ करो।
तो भाई मैं आपको बता दूं, अगर Live Session अटेंड करोगे ना तो ये आपके पास एक ड्राइविंग फोर्स होगा कि आपके सामने मजबूरी होगी कि यार सामने बंदा अगर 175 क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है ना तो मुझे भी यहाँ बैठना है। तो इतना तो याद रखना कि अगर आपके जहन में चल रहा है ना कि मैं बाद में रिकॉर्डिंग देख लूंगा, 1.5 पे देख लूंगा, इस स्मार्टनेस में अगर आपने ऐसे एक्सपेरिमेंट किए तो मैं आपको बता दूं मेरे पुराने एक्सपीरियंस रहे हैं कि ये लोगों का सिर्फ ख्वाब होता है, लेकिन वो ख्वाब पूरा तभी हो पाएगा जब अगर आप Live Sessions अटेंड करेंगे, क्योंकि आपको पता है एक सिंगल सिटिंग में इतने सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाना खुद से फिजिबल नहीं है, लेकिन अगर लाइव अटेंड करेंगे तो एक्साइटमेंट रहेगा और साथ ही साथ जब हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे होंगे तो उनके मल्टीपल अप्रोचेस भी डिस्कस करेंगे और क्वेश्चंस को सॉल्व करने की जो ट्रिक्स हैं वो भी आपके साथ डिस्कस की जाएंगी।
और ना इसीलिए आप लोगों को दोस्तों कमेंट सेक्शन पे लिखना पड़ेगा ये चीज़ कि I will sir, I promise that I will attend these sessions live and complete all the problems with you. ये लिखना पड़ेगा आप लोगों को दोस्तों कमेंट सेक्शन।
तो भाई कमेंट सेक्शन में एक बार सभी लोग अपनी अटेंडेंस लगा दीजिए कि कौन-कौन इन सभी सेशंस को पूरा अटेंड करने वाला है। देखते हैं कि आपका जोश कितना हाई रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर, लेट्स क्रैक इट।